आज के प्रथम सत्र में चर्चा करते ही वे एक बात मैंने कही थी, कि ध्यान जबरदस्ती का नहीं है. दूसरों से भी आप ध्यान नहीं करवा सकते और आप चाहें की ध्यान लग जाए, जबरदस्ती करेंगे तो ध्यान नहीं लगने वाला है. गुर्देव जी कहा करते थे, यदि हाथ की उंगलियां किसी बड़े पत्थर से दब गई हैं, जटके से खीचोगे, उंगली खराब हो सकती है, आहिस्ते से निकालना पड़ता है. हम लोगों का मन इसी प्रकार संसार में दबा हुआ है, दो एक उधान दिया करते थे, गुर्देव जी, बास का पेड़ देखे होंगे आप लोग, दो प्रकार के बास, एक नीचे काटो और खीच लो, सीधा निकाल आता है, मैंने देखा है, एध 的य आश्रम में वो बास के पीड़ थे, और ऐसे भी पीड़ आप बास के होते हैं, जहां उसकी साखाएं बहुत निकलती हैं वहाँ उधर कैनी कहते हैं उसकी साखाएं इतनी ज़्यादा होती है और सघंत होती बास एक जगा बहुत सारे बास होते हैं एक दुसरे उसकी साखाएं उल्जी हुई होती हैं होती है और उसमें साखाएं उतनी नहीं होती है तो इसमें इतनी साखाएं उल्जी होती तो नीचे काट करके खीचना चाहेंगे बास नहीं निकाल सकते आप यदि उस बास को निकालना है तो प्रतेक साखा को प्रतेक कैनी को काट काट के निकालना पड़ेगा तब वो निकलत उल्जीवी है, ऐसे ही हमारा मन है, विन शाखा प्रशाखा है इसमें, और सब ऐसे फंसीवी है, सब, लोगों से, घटनाओं से, वस्तुओं से, बहुत पुराना-पुराना, उल्जना है, एक-एक को काटो, धीरे से निकलती है, हरबढ़ाने से नहीं होगा, शद्र विशाल देव ने कहा है, अमित काल से मै बंधा, हट कीने नहीं चूट, अमित काल से, मिती, अमित, तिथी नहीं है जिसकी, कोई मिती थी नहीं है, मतलब सदा से, मै बंधा, लेकिन हट कीने नहीं चूट, हट करके आप उससे चुटकारा नहीं पा सकते, सिश्टम से च अर्थात, जीवन को इस धंग से निर्मित करें, कि आपके जीवन में ध्यान का जनम हो जाए, ध्यान प्रगट हो जाए. मैंने एक पुस्तक पढ़ी है, तब होता है ध्यान का जनम, अब प्रशने कब होता है? उसी सारा उत्तर है वो, मतलब ये सब करेंगे, तो ध्यान का जनम हो जाएगा, ध्यान कहीं अलग नहीं है, कि आप ले आए खीच के, या कोई आपको ध्यान करा दे, यह भी संभव नहीं है, उपाय बता सकता है, विधी बता सकता है, करना आपको है, हो सकता है जो विधी बता रहे हो, वो आपके लिए कारगर न हो, कोई बात नहीं, आप अपने ढंग से करें, लक्ष क्या है? मन का अमन होना, ध्यानम निर्विश्यम मनहा, मन का निर्विशय होना, विशय कहते हैं पदार्थ को, जब आप बैठें और मन में किसी पदार्थ की याद ना है, व्यक्ति का शरी भी तो पदार्थ ही है, विशय, विशय पदार्थ किसी प्रकार से, आप किसी को याद कर रहे तो क्या याद करेंगे, या तो दिखाई देता है, दिरिश, यह शब्द, यह सब तो होता है, यह श्वाद लिये हैं, वो, यह क्या है, ख्याल किये, किसका ख्याल किये, अमुक जगा गया था, बहुत स्वादिष्ट मिठाई बने थी, स्वादिष्ट, श्वाद, वो क्या है वो पदार्थ ही है, जिससे आप ले रहे हैं, शब्द किसी ने प्रसंसा की थी, किसी ने अपमान किया था, वो सुना ही दे रहा है, यहां बैठे हैं, लेकिन उसकी याद कर रहे हैं, क्या कहते हैं, ध्यानम निर्विश्यम मना, मन का निर्विशय हो जाना, विशय शेप परे इस सब विशे हैं, शब्द, इस्पर्ष, रूप, रस, गंद, सब विशे हैं, इन पाँचो विशियों से जब आप परे हो गए, तब शद्गुरु स्री निर्मल साहब जी ने कहा है, कि सरूप से बाद सारा विशे जान, पाँचो विशे पंचतत्तों से निर्मान, सरूप क ये बाद सारा विशे जान, एक है स्वा, जिस पर मैंने कल्चर चाकी थी विश्थार से, स्वा और पर, एक तो आप है, जो जानने वाला है, और दूसरा है, जिसे आप जानते हैं, और वो सरल्भास में जड़ और चेतन, जीव और जड़, तो एक दृष, जो दिखाई दे रहा है, तो दृष एक मतलब केवल आँख नहीं, श्वाद, शब्द, इश्पर्ष, ये, तो ये जो विशे हैं, ये याद में न रहें, निर्विश्यम मना, मन का निर्विशय हो जाना, तो ये ध्यान की पूर्णता है, तो ये अचानक तो होना नहीं है, कि आप बैठे औ और मन से कहो, ध्यानस्त हो जाओ, शान्त हो जाओ, मत याद करो, नहीं होता है भई ऐसे, ऐसा होता तो सब कर लेते हैं, तो क्या करना पड़ेगा, कब होगा ध्यान का जनम, मतलब मैंने कहा नहीं, ध्यान का जनम होता है, प्रगठ होता है, आपका जीवन ऐसा बने, आपकी जीवन शैली ऐसी हो जिसमें ध्यान प्रगठ हो जाए तो वो तो उसके बारे में थम बाद में चर्चा करेंगे जो व्यवहार काल की जीवन सैली वो थम बाद में चर्चा करेंगे कि जब आप ध्यान साधना में न हो तब कैसी जीवन सैली होनी चाहिए लेकिन जब आप साधना काल में हो एक है वेवार काल दूसरा है साधना काल तो साधना काल में कौन सी हम ऐसी इस्तिती बनाएं कि जिससे ध्यान प्रकट हो ध्यान की सफलता मिले साधना की सफलता मिले तो वो है तो पहला हम कर ही रहें क्या कर रहे हैं यहां आते हैं सब मुझे बैठते हैं मैंने कहा सिधे बैठो और आखें बंद करो लेकिन शरीर धिला हो तनाव पूर्ण नहो पहले कहा स्वांस को देखो स्वांस लंबी घरी स्वांस लो यह सब बातें यह क्या है बाहिय भूमिका बाहर से आपने इस प्रकार भूमका निर्मित की फिर श्वाश को देखो सब बाहिय भूमिका है इसको करते करते आपको आंत्रिक भूमिका क्योंकि यह तम बाहर से कर रहे हैं सुन कर कर रहे हैं लेकिन आपको अंदर क्या करना है ये भी जान ले, जिसे कहते हैं आंत्रिक, ये बाहिय भूमी का, एक आंत्रिक भूमी का, अंतश में क्या होना चाहिए, ये जरा ध्यान दो, मैंने कहा था, सुबा के सत्रमी भी कहा था, जब आप ध्यान शुरू करें, तो बाहर से आप सिधे बैठ गए, आखें बंद कर गरी लंबी सांस लिए, अब क्या करना है, एक संकल्प भाव जगे, कौन सा संकल्प, मैं ध्यान में प्रवेश करके रहूंगा, ये भाव, अंदर, आप अंदर से क्या महशूर करना है, मैं ध्यान में प्रवेश करके रहूंगा, संकल्प, दिखिए संकल्प की अपनी एक विधी होती, सिष्टम होता है, कोई अंदर से धीरे से कर रहा है, मैं ध्यान में प्रवेश करके रहूंगा, नहीं चलेगा, आप इस धंग से भीतर बोलें अंदर से, अब आज की जरुवत नहीं है, लेकिन इतनी गहराईशे आप संकलब लें, कि आपके भीतर, जो प्रशु चीजें, सामान्य पुलुष्ति वह वस्ता देख रही है, शहर की, लेकिन जब कहीं दंगा हो गया, कहीं कुछ हो गया, वो रिजर्व है, वो आजाओ भई, उनको बुला लिया जाता है, तो हमारे भीतर भी, बहुत सारी शक्तियां रिजर्व में हैं, रिजर्व फोर्श क कहते हैं, प्रशुप्त शक्तियां है, वो तो कई बार तो जब ध्यान नहीं देते, जीवन भर वो शक्तियां एक्टिव होती ही नहीं है, होती ही नहीं है, अब उसको क्या करना है, एक्टिव करना है, एक्टिवेट करते हैं आप लोग, उसको सक्री करना है, शक्री करने का साधन है, संकल्प संकल्प यह कर गे ही रहूंगा, देखो कैसे, इसको मैं एक छोटा सुधान दू जब आप से किसी ने कहा देखो, एक दवड लगाओ दवड लगाओ और वहां तक दवड़ते और जल्दी जैसे कंपिटिशन कर देखो, चार लोग दवड़ो जो पहला नंबर आएगा, उसको मैं एक फॉंटेन पेंदू, एक कलम दूँगा दवड़ेंगे कलम में क्या रखा है भाई, ठीक है ना मिल गए तो ठीक, लेकिन ठीक है पिर भी दवड़ेंगे, दवड़ेंगे तो आप उतनी शक्ती पूरी नहीं लगाएंगे कब लगाएंगे, आपके पीछे कोई बंदूग लेकर के आपको खदेड रहा हो और तब दवड़ेंगे, तब कितनी दवड़ेंगे, समझ रहे ना कहते हैं ने, सिर को पैर को सिर पर रख करके दवड़ा, उड़ा दवड़ा नहीं उड़ा मिलखा सिंग देखें मिलखा सिंग मिलखा सिंग के बारे हम सुने होंगे जो धावक पाकिस्तान में गया ओलम्पिक के समय और उनोंने गोल्ड मेडल जीता था फिल भी बनाएं मिलखा सिंग उनको गोल्ड मेडल जीए था और दवड़ना था बस दवड़ पड़ा हो और जानते हो क्या हुआ तब उसको बाद में वहाँ जो अध्यक्ष था या राष्टपती था उसने कहा है बेटा तुम दवड़े नहीं उड़े हो उड़े हो दवड़े नहीं उड़े हो पर्थम नमबर आया था उड़े हो ऐसे ही तो शंकल्प का मतलब उसने शंकल्प लिया था मुझे पर्थम आना है आप और हम संकल्प जगाए वो शंकल्प शक्ति हमारे भीतर की सोई हुई शक्ति को चाक्रत कर देती है, एक्टिव कर देती है, कहा जाता है, एक खरगोश, कुत्ते ने देखा, कुत्ता जप्टा, खरगोश दवड़ा, बहुत जोर से भागा, कुत्ते भी पीछा किया, और अंतता क्या हुआ, एक जाड़ी में एक बिल था, नीचे छेत था, वहां जाकर के खरगोश छिप गया, कुत्ता बैठा इंतिजार कर रहा था, तो फिर वो थोड़ा सा निकाला, और भीतर से चेहरा, और कहता है खरगोश, क्यों कुत्ते भाई, आप तो मेरे से कही गुना तेज़ दोड़ते हैं, कैसे नहीं पकड़ पाया, का यही बैठकर तो मैं सोच रहा हूँ, खरगोश तो मेरे से तेज़ दोड़ी नहीं पाता है, लेकिन मैं तेज़ दोड़ने वाला, कैसे खरगोश को नहीं पकड़ पाया, यहीं सोच रहा हूँ, खरगोश ने का मैं बत और प्राण बचाने के लिए तो जब प्राणा भचाने के लिए दोडते हैं तो तो जर्वा शaktि होती न वो अग्टि फो जाती अड्रिनाल एक्टिव हमारे भीतर से हारमोंश अग्टिव हो जाते हैं और वो हारमोश हमको एक दम तेज दोड़ने के लिए विवश कर देते हैं और शक्ति ऐसी आभी जाती है वो प्रशुक्त शक्तियां जो साधन में सहयोगी हैं उसे एक्टिव करना है संकल्प मैं ध्यान में प्रविश करके रहूंगा मैं कर शक्ता हूं तो क्या होगा? एक्टिव हो जाएंगे और आप को चाहे हो इस्थिर बैठने में हो शांद बैठने में हो सब में सही होगी मन के एक अगरता के लिए सब में सही होगी होगी फिर उ तो पहला काम जो अंदर से भूमिका निरिमित करना है शंकल्प कौन से संकल मैं ध्यान में प्रवेश करके रहूंगा दूसरी बात संकल पतो है लेकिन एक दूसरी चीज क्या हो रही है विश्वास नहीं है अपने में बात तो सही है अच्छी बाते कह रहे हैं ध्यान में ध्यान करना भी चाहिए ध्यान में पहुचना भी चाहिए, अनभव भी होना चाहिए, लेकिन मैं नहीं कर पाऊंगा, क्या हो रहा है? अविश्वास, खुद पर अविश्वास, बस यही है नुक्षान करने वाला, आप जब खुद पर विश्वास नहीं, जैसे आपने कहा, मैं नहीं कर शकता, आप कर पाएंगे, हेंरी फोडर ने कहा है, यदि आप कहते हैं कि मैं यहां कर शकता हूँ, या आप यहां कहते हैं कि मैं नहीं कर सकता, दोनों में सही आप, दोनों में सही है, यदि आप कहते हैं मैं कर शकता हूँ, तो करी लोगे, फिर कहते हैं नहीं कर सकता, तो सच मुझ नह कर पाओगे, क्योंकि आपको नहीं विश्वास है, अपने उपर तो कैसे कर पाओगे, आत्मविश्वास है, जैसे एक पहाड़ी है और पहाड़ी को देखकर मैं क्या कहता हूँ उस पहाड़ी की चोटी पर मैं नहीं चड़ सकता बस नहीं चड़ सकता तो नहीं चड़ सकता लेकिन यदि मैं कहता हूँ उस पहाड़ी की चोटी पर मैं चड़ सकता हूँ मैं चड़ सकता हूँ जानते फिर क्या होगा आप चलना सुरू करेंगे फिर पूछेंगे अच्छ उस चोटी पर जाने का रास्ता कौन है कौन सा है रास्ते बताने वाले मिल भी जाएंगे और ये भी हो सकता है उस चोटी पर जाने वाले अन्य साथी भी होंगे, वो आपके हमराही भी हो सकते हैं, चलो, लेकिन पहले ही माल लिए, कि मैं नहीं चड़ सकता, तो उस रास्ते को भी नहीं पूछेंगे, क्योंकि मैं तो नहीं चड़ सकता, ना कहे को पूछूंगा, इतना अंतर होता है, इसलिए आत्म भिश्वाश, क क्या मैं करशकता हूं, क्योंकि इस दुनिया में किसी ने ये काम किया है, कभी भी, तो मैं भी करशकता हूं, तथा गद बुद्ध कहते थे, कि सभी मनुष निर्वान पराप्त कर सकते हैं, सभी निर्वान पराप्त कर सकते हैं, तो एक ने कहा, भगवन आप कहते हैं कि सभ तो सब निर्वान प्राप्त कर सकते हैं, तो सब निर्वान क्यों निर्वान क्यों प्राप्त कर लेते हैं, सब का निर्वान क्यों निर्वान क्यों निर्वान हो सकता है, तो सब निर्वान प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन लोग चाहेंगे तब तो, अच्छा एक काम करो, तु जाता था, घर का दरवाजय खट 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 आता था, पूस्ता था, आपको क्या चाहिए, समझ रहना, क्या बताएगा वो, ये चाहिए, वो चाहिए, यही तो दुनिया की चीजे बताता है, पूरा गाउ घूम करके आ गया, बुद्ध से, बुद्ध ने का, बना लिया, हाँ, बनालिया, अच बताओ, कितीन लोग निर्वाण चाहते है, भगवण कोई नहीं चाहता, कोई नहीं चाहता, कहाँ, मैंने कहा चाहता, अबी भी कह रहा हूं, सब का हो सबताएगा लेकिन लोग चाहें तब तो, बुद्ध लोग जाहते है, और को दुनिया चाहिए, उनको तो आप रास्ता पूछेंगे, ढूंडेंगे, कहने का मतलब है, उसने, हम कहते हैं, कि मैं विश्वास जगे, कि मैं चाहता भी हूँ, और मैं करशकता हूँ, पस, यदि किसी ने किया है, तो मैं भी करशकता हूँ, और मैं करके ही रहूंगा, ये भाव जगे, तब कुछ थोड़ा से आप अप होना सुरू करेंगे, तो पहली बात, आंतरीक भूमिका के लिए, संकल पभाव, दूसरी बात, ये विश्वास कि मैं करशकता हूँ, एक तीसरी बात, तीसरा क्या है, जब आप कही साधना में बैठेंगे, चाहे, अब दिखिए, हर समय तो आप इस प किसी कमरा में आपके ही कमरा हो, आप बैठेंगे, फिर क्या होता है, जनरली जब साधना में बैठते हैं तब, एक बच्चा रोने लग गया, या पक्छी कवा बोलने लग गया, या किसी ने मोटर साइकली स्टार्ट कर दी, कुट्ता ही भूग रहा है, अब आपने क्या कहा आप देखो ना, इतनी आवाज हो गई, मेरे ध्यान को इसने भंग कर दिया, सब बेकार, सब बाधा आएं, या घर में कोई बरतन की आवाज आ गई, आपने का सोचा, बाधा, बाधा, किसी घटना को, किसी आवाज को बाधा मानेंगे, तो वो बाधा बन जाएगे, लेकिन आप ने क्या किया श्वीकार भाव, acceptance, श्वीकार जैसे स्वीकार जब आप उस घटना को अस्वीकार क्या कह रहे हैं? आप अके लिए ध्याने बेठें आवाज आ रहे हैं, क्या करें? यह क्यों बोल रहा हैं? यह क्यों आवाज कर रहे हैं? यह ना करें, ना करें मतलब एक तो घटना घट रही है आपके भीतर क्या रहा है घटना न घटे कोई आवाज न हो पक्छी न बोले गाड़ी की आवाज न आए ये विरोध सुरू हो गया आप हो रहा है उसको आप नहीं चाहते जब जब विरोध होगा तना होगा ये नियम है एक रस्टी एक तरफ से आप खीचे एक तरफ से मैं खुचूँ रस्टी में क्या होगा तना होगा लेकिन मालो आपने रस्टी छोड़ दी मेरा क्या होगा समझ रहे न रस्टी धीली पड़ जाएगी और वो जिसको आप समझ रहे हैं उसका कोई, वो समझ लीजे, आपके लिए खतम, आपने श्विकारा, कोई बाद नहीं, लेकिन क्या होता है जनरली, जब आप उसे श्विकार करते हैं, श्विकार नहीं करते हैं, आपके मन में विचार उटे हैं, जैसे कववा ही बोला, अब क्या हो गया, यह क्यों बोल रहा यहाँ बैट करके, यही बोलना चाहिए था, अभी बोलना चाहिए था, विचार, आपने श्विकार किया, अवाज आई और गई, बस, जैसे आप उसको बुजर जाने दिये, विरोध नहीं किये, और ध्यान क्या है, non-resistance mind, अब प्रतिरोध मन, ध्यान की सफलता है, आप अव श्विकार, प्रतिरोध करो ही मत, क्यों प्रतिक्रिया मुलज रहे हैं, क्यों विरोध कर रहे हैं, दुनिया अपने धंग से चलेगी, घटनाय घटेंगी, मुझे उससे कुल लेन देना नहीं है, मेरे लिए कोई बाधा नहीं है, श्विकार भाओ, श्विकार, acceptance, जैसे उस को स्विकार किये, वो बाधा नहीं रहेगी, तो यह तिसरी बात, चोथी बात क्या है, अचाहपद, अचाहपद, अचाहपद का मतलब यह हुआ, आप साधना में बैठे, ध्यान में, और किसी ने कह दिया, वहाँ परमात्म के दरसन होंगे, अचा परमात्म नभी मानो, आत दिखाई देगा, या फिर किसी ने कहा, जोती, बिंदू, नाद, या वहाँ पर ढोल मृदं की आवाज आती है, शब्द मतलब यह, सच क्या है, कुछ नहीं, कुछ नहीं, मैंने कहा था नहीं, कुछ नहीं चाहिए, जिनको कचून चाहिए, सोई साहंसा, अचाहापद, क्य क्यों, क्यों अचाहा की जरुरत है, चाहनाओं से थम बनते हैं, सदुरु खफिने बात कही है, इच्छा करी भाव सागर, यह पंक्ती है उनकी, इच्छा करी भाव सागर, जामे वोहित राम अधार, कहाए, कबीर हरी शरन कहू, गौखुर बच्छ बिस्तार, इच्छा करी इच्छा ही भाव सागर है, जहां इच्छा हुई, आप भाव सागर में चले गए, इच्छा छोड़ दो, सदुरु विशाल्दे की पंक्ती बहुत महत्व पूना, जो इच्छा छोड़े फिरे तही को को गहिलीन, वो द्याती ढंक से थोड़ा सुनके सब्दाव लिया है, लेकिन बड़े मारके की है, जो इच्छा छोड़े फिरे तही को को गहिलीन, जो इच्छा को छोड़ता जाए, छोड़ता जाए, कौन गण कर लेगा, इच्छा पद में कहसे हैं, च्छा में ही दर्द है, दा है, इसलिए अच्छा पद, अच्छा पद, ध्यान के समये, ना आपको परमात्मा की चाहा रखनी है न मोक्ष की चाहा रखनी है न शान्ति की चाहा रखनी है क्योंकि आप से अलग न परमात्मा है न शान्ति है न मोक्ष है न सत्य है आप पूर्ण है पूर्ण है इसलिए अचा चाहेंगे जगत को चाहेंगे पदार्थ को और आपको चाहि एक बात, और अंतिम है अश्विकार भाव, देखे एक बार कहा था स्विकार भाव, अब कहा रहा हूं अश्विकार भाव, अश्विकार का मतलब क्या हुआ, आपने अपने आपको माना है, माना है, क्या माना है, मैं पुरुष हूं, मैं इस्त्री हूं, मैं पिता हूं, मैं पुत्र हूं, मैं साधू हूं, मैं ग्रियस्त हूं, मैं व्यापारी हूं, मैं डक्टर, मैं वकील, मैं इंजिनियर, मैं प्रोफेशर, मैं पती, मैं पतनी, यह क्या है उसको कहते हैं अस्विकार यह सब नहीं हो भाई आप यह सब नहीं हो क्योंकि यह सब भी एक दिन छुटेगा तब भी आप रहेंगे जब आप जनम लिये थे तब आप डाक्टर नहीं थे प्रोफेशर नहीं थे लेकिन थे आप यह सच है आप पिता नहीं थे पत्नी नहीं थे लेकिन थे आप थे आप शरीर यह तो लिंग के आधारा पर कह रहे हैं यह नर है यह नारी है कभी शाहिए नित बिलकुल इसको अस्विकार किया है ताकर जाति कहा है तब आया है कि अवरण बरण की ताता सीरा हिंदू तुरुक की बुड़ो बारा नारी पुरुस का करव विचारा हंस देह तजी न्यारा होई यह विजग की पंक्ती है हंस देह तजी न्यारा होई ताकर जाति कहे दो कोई श्याश शफेद की राता पीरा औरन बरन की ताता सीरा, हिंदू तुरुक की बुड़ो बारा, नारी पुरुष का करव विचारा, कौन है बताओ, शरीर भेद में हैं, घट भेद में हैं, ठीक है, घट का अपनी मरियादा है, लेकिन सच क्या है, जो आत्म तत्वा, एक पुरुष के अंदर है, भेद नारी के अंदर, अब इसलिए, उपनिशद में भी, और शांख दर्सन, योग दर्सन में भी, उसे पुरुष ही कहा गया है, जिसको हम लोग आत्माल जीव कहते हैं, वो पुरुष ही कहा गया है, पुरुष ही कहते हैं उसको प्रकृति और पुरुष पुरुष का मतलब इस पुर रुपी शरीर में गाव रुपी शरीर में निवास करने वाला पुरुषेते पुरुषा इस शरीर रुपी पुर में शयन करने वाला पुरुष यह जीव है वो पुरुशा है, कहीं भी हो तो आप वो नहीं है इसलिए क्या करने है अस्विकार, अस्विकार ख्याल करो, मैं पिता नहीं मैं पुत्र नहीं मैं किसी का कोई संबंधी नहीं कोई पत्परतिष्ठा नहीं सबसे अलग और सच यह है भी सच है असा हैं आप कुछ बनते हैं दे ही नहीं शुद्ध संब्ध, सुद्ध आत्मभाव से क्योंकि शंबने हैं अब बने है तो छूटेंगे, बिश्चिते, छूटेंगे कोई संबंध इस्थाई लग संबंध का विष्चेद होता है संबंध का वियोग होता है तो फिर आप अशंबंध अशंबंधी है इसलिए अश्विकार तो एक तो बाहर की भूमिका एक आंतरिक भूमिका कुछ बाते मैंने कही क्या क्या कहा बाहर की भूमिका में आपको एक अच्छे वातरण तो चहिए यह भी सच है कि बहुत कोला हाल हो प्रदूशन हो जहां धुआ हो और धूल धूशरी जगा हो आपका शाधना में कठील है मुश्किल नहीं होगा इसलिए थोड़ा से ध्यान तो रखना पड़ेगा लेकिन आप अपने घर को छोड़ कर कहा जाएंगे जो है हो है आप अपने परिवार को छोड़ कर कहा जाएंगे जो है सो है बस इसलिए उसे स्विकार करना है उसे स्विकार करना है तो संकल्प भाव हो और विश्वास हो अपने पर कि मैं करशकता हूं और स्विकार भाव हो अचाहपद हो कि मुझे कुछ नहीं चाहिए बाहर से मुझे कुछ नहीं चाहिए बिल्कुल निर्चाह और अश्विकार भाव ये कुछ भूमिका अच्छे इसको देखना क्या है आप बैठे हैं अंदर से आपने क्या दिया मुझे कुछ नहीं चाहिए, यह दिखाई थोड़ी देता है, अंदर, अश्विकार, अश्विकार, लेकिन एक संकल्प भग कर रहे हैं भीतर से, संकल्प मत तो पूर रहे हैं, अब दिखाई थोड़ी देगा, लेकिन आप ध्यान में बैठे हैं, सभी लोग देखेंगे, बनकिया हुआ है, यह बाहिय भूमिका है, तो बाहर की भूमिका भी चाहिए, आंत्रिक भूमिका, यह जब आप करते हैं, ध्यान ब्रगट होता है साधना में, और जो तो काम करना ही पड़ेगा, मन फिर जाएगा, इसके बावजूद मन चला जाएगा, क्योंकि उसके जोग्यता नहीं अर्जित की हैं, अभी उश्तिती नहीं आई है, समय लगेगा, समय लगेगा, आपने संकल्प लिया, मैं दिल्ली जा रहां, मैं दिल्ली जाओंगा, दिल्ली पहुँच गय, संकल्प लिया है pokipp to, पहुंचे नहीं है, चलना पड़ेगा, ऐसे ही है, अब अभ्यास करनी पड़ेगी, जिसको मैंने कहा था अभ्यास वैराग्या अभ्यामतन निरोधा, योगदर्सन का सुत्रा है, गीता में जो किता के लिए कहा था, अभ्यासें तु काउंते वैराग्यन चगरियते, योगदर्सन में बिल्कुल यही तरीका बता है, वो जो चित अभी कहा उसको, कि, ने, वो तो गीता कहा है, योगदर्सन का सुत्र अभी कहा, मतलब वही है, कि तत्र, वो अभ्यास और वैराग्या, मतलब उस वृत्यों के निरोध के लिए, जो चित की वृत्यां, अभी चित की वृत्यां क्या है, देखिए यह सब चीजें, सारी चीजें कैसे बताई जाये, लेकिन आपको, मैं बिल्कुल सलल भासम बताता हूँ, बृत्या का मतलब होता है, वृत्य मने गोला, यह आप समझ रहे हैं, बृत्य मने गोला, और चित की वृत्यां, बृत्यां मतलब तरंगें, जिसे समझें, एक अपने पानी है, और प प्रकार से कोई एक विचार आया, अब उस विचार के साथ में और और विचार आने लगते यह तरंगे चलती है यह तरंगे और वो तरंगे वो उस पर तमाम बातें ऐसी विचार आ रही है, क्या कहते हैं यह न हो, योगश्चित्य वृत्ति निरोधा, योगश्चित्य वृत्ति निरोधा चित्य की वृत्तियों का निरोध योग है तब क्या होता है तदा द्रश्टू सरूपे अवस्थानव तब द्रश्टा की अपने रूप में इस्थिति होती है द्रश्टा आत्मा जो पुरुश है अपने आप में शान बस यह स्थिति है अब इतने से काम नहीं चलेगा तब खाते हैं यह वृत्ति क्या है कितने प्रकार की वृत्ति होती है तब बताएं क्रिष्ट, अक्लिष्ट फिर पांच प्रकार की होती है फिर उग क्या है राग, द्वेश, अभिनेवेश यह बहुत सारी विद्या, अश्मिता राग, द्वेश, अभिनेवेश, पंच तया यह पांच प्रकार की होती है वो क्लिष्ट होती है, क्लिष्ट होती है चाओ पढ़ो योगदर्शन अब एक इस चीज के वियाख्य करों उसमें समय जाएगा, लेकिन इतना आप समझे आपके विचारा है और वो जो तरंगे चलती, विचारों की विरित्यां चलती है वो न रह जाए जिसको मैंने पहले भी कहा था तो वो जब श्राण जिसे पानी हो, जल हो तरंग न हो तरंग न हो तरंग रहित मन तरंग रहित और ये भी सच है मन या तो होता है या तो नहीं होता है दो ही बात है, या तो मन होता है या तो मन नहीं होता है शान्त मन जैसे कुछ होता ही नहीं है क्या कहा यवास समझ में आ रही है मैं क्या कह रहा हूँ शान्त मन होता ही नहीं है और मैं कहाता हूं बीज बीज में मन शान्त मेरा मन शान्त सच क्या है शान्त मन जैसे कुछ होता ही नहीं है या तो मन होता है या तो मन नहीं होता है मन का अर्थ ये चंचल चंचलता ही लक्षण है उसका कभीर साहिब जोने कहा यह मन चंचल, यह मन चोर, यह मन शुद ठगहार, मन मन करते सुर्नर मुनी जहडे, मन के लक्षदुआर, यह मन चंचल, यह मन चंचल ही है, यही इसका प्रमाण है, मन शांद क्या होगा, मन चंचल ही रहेगा, इसलिए यह यह तो मन होगा, यह तो मन नहीं होगा, इस पर बात करूंगा, एक क्या है जो मैं कह रहा हूं या तो मन है या तो नहीं है अभी तो बैठें साथना में, कुछ तो बातं सफजवें रही है। भूमिका निरमित करो भीतर से, बाहर से भी तो थोड़ी देर साथना में बैठें फिर चुट्टी करेंगा करें थोड़े समय साधना करते हैं फिर चुट्टी करेंगे सभी आखे बन करें सिते बैठें शरीर शान और ठीला है रिलेक्स और शिथिल प्रतेक अंग ठीला है शिथिला है तनाव रहित शाष बहुत मन थरगती से थिरी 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 मन भी शान अमन मौन अंदर शन्याटा हो पूर्न शन्याटा अकेला पन मैं अकेला हूँ कोई नहीं मेरे पास न व्यक्ती न वस्तू सबसे अलग शान गरी शान बहुत अकेला है पूरा संकल पभाव मैं ध्यान में प्रवेश करके रहूँगा, मैं करशत्ता हूँ, करके ही रहूँगा, पूरा विश्वास के साथ। पूरा आतमा हूँ, मैं शरीर नहीं हूँ, विचार भी नहीं हूँ, मन भी नहीं हूँ, मैं अकेला हूँ, मैं अकेला हूँ, एक तमशान। पूरा आता हूँ, मैं अकेला हूँ, मैं विचान। पूरा आता हूँ, मैं विचान। झाल झाल सभी महसूस कर रहे हैं कि मैं भीतर्षिश शान्त और मौन हूँ निस्तव धमन अकंपमन आरे दिए उस्तासा निसरे शान्त बार्द प्राद्छत रहे हैं जान्त अकंपमनॉ झाल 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 कम सब्दों का प्रयोग करें बाहर का मौन शिविर जब ऐसी व्यस्था होती है जहां परिश्धंक से परिशर्व हो और जहां सब लोग एक जगह रहें तो प्रतिबंद रहता है मौन का पालन करो यहां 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 प्रतिबंद बोलने की आदत हैं मौर रहना चाहे कम बोलने की आदत तो सब जगा अच्छी है कहीं भी रहें ये अच्छे गुण माने जाते हैं कम बोलने की आदत है धीरे बोलने की आदत है मिठा बोलने की आदत है ये मैं आगे बताऊंगा कि कैसे बाहर की भूमिका कैसी होनी चाहिए यह मैंने कहा तबी साधना कल की भूम का कैसे हो एक बाहिए एक आन्तरिक लेकिन जब आप वेभार में हो तो आपका जीवन कैसा होना चाहिए और ऐसे जीवन हो जिसमें ध्यान का जनम हो ध्यान प्रगट हो